आठ साल का एक बच्चा एक रुपए का सिक्का मुठी में लेकर एक दुकान पर जाकर पूछने लगा क्या आपकी दुकान में इश्वर मिलेंगे दुकान दार नहीं है बात सुनकर सिक्का नीचे फेक दिया और बच्चे को निकाल दिया बच्चा पास की दुकान में जाकर एक रुपए का सिक्का लेकर चुच्चा भढ़ा रहा ए लड़के एक रुपए में तुम क्या चाहते हो मुझे इश्वर चाहिए आपकी दुकान में है दूसरे दुकानदार ने भी भगा दिया लेकिन उस अबोध बालक में हार नहीं मानी एक दुकान से दूसरी दुकान दूसरी से तीसरी ऐसा करते करते कुल चालीस दुकानों के चक्कर काटने के बाद एक बुढ़े दुकानदार के पास पहुचा उस बुढ़े दुकानदार ने पूछा तुम इश्वर को क्यों खरीदना चाहते हो क्या करोगे इश्वर लेकर पहली बार एक दुकानदार के मूँ से यह प्रष्ट सुनकर बच्चे के चेहरे पड़ाशा के किरने लहराई लगता है इसी दुकान पर ही इश्वर मिलेंगे बच्चे ने बड़े उत्सा से उत्तर दिया इस दुनिया में मा के अलावा मेरा और कोई नहीं मेरी मा दिन भर काम करके मेरे लिए खाना लाती है मेरी मा अब अस्पताल में है अगर मेरी मा मर गई तो मुझे कौन खिलाएगा डॉक्टर ने कहा है कि अब सिर्फ इश्वर ही तुम्हारी मा को बचा सकते है क्या आपकी दुकान में इश्वर मिलेंगे हाँ मिलेंगे कितने पैसे हैं तुम्हारे पास सिर्फ एक रुपिया कोई दिक्कत नहीं है एक रुपए में ही इश्वर मिल सकते हैं दुकानदार ने बच्चे के हाथ से एक रुपए लिया और उस एक रुपए के अंदर एक गिलास पानी के अलावा बेचने के लिए उसके पास कुछ भी नहीं था इसलिए उस बच्चे को फिल्टर से एक ग्लास पानी भर कर दिया और कहा यहां पानी पिलाने से ही तुमारी माँ ठीक हो जाएगी अगले दिन कुछ मेडिकल स्पेशालिस्ट उस अस्पताल में गए बच्चे की मा का उपरेशन हुआ और बहुत जल्दी ही वस्वस्थ हो गई डिस्चार्ज की कागज़ पर अस्पताल का बिल देखकर उस महिला के खुश उड़ गए डॉक्टर ने उन्हें आश्वासन देकर कहा टेंशन की कोई बात नहीं है एक बृद्व सज्जन ने आपके सारे बिल चुका दिये है साथ में चिट्थी भी दी है महिला चिट्थी खुलकर पढ़ने लगी उसमें लिखा था मुझे धन्यवाद देने की कोई आवशकता नहीं है आपको तो सुयम इश्वर नहीं बचाया है मैं तो सिर्फ एक जरिया हूँ यदि आप धन्यवाद देना ही चाहती है तो अपने अबोद बच्चे को दीजिए जो सिर्फ एक रुपए लेकर ना समझो की तरह इश्वर को ढूनने निकल पड़ा उसके मन में यह दृड़ विश्वास था कि एक मात्र इश्वर ही आपको बचा सकते हैं विश्वास इसी को कहते हैं इश्वर को ढूनने के लिए करोड़ो रुपए दान करने को ज़र्वत नहीं होती यदि मन में अटूट विश्वास हो तो वे एक रुपए में भी मिल सकते हैं आईए इस महमारी से बचने के लिए हम सभी मन से इश्वर को ढूंडें उनसे प्रार्थरा करें आपका दिन शुम हूँ